जितने भी Android phone है लगभग उन सभी में ये वाली error आती है कभी ना कभी। अगर आपके फ़ोन में भी ये error आती है बार बार या किसी एक app को लेकर बार बार आ रही है तो आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं या ये error क्यों आती है, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। अब सबसे पहले तो देखिए ये आती क्यों है वो बता देता हूँ, उसके बाद इसको ठीक कैसे करना वो आपको बताता हूँ। कई बार क्या होता है, मोबाइल अगर बहुत ज़्यादा पुराना हो, हैंग हो रहा हो मोबाइल बार बार, तब ये दिक्कत आ सकती है। कभी क्या होता है, किसी app में ही कोई इश्यू हो जाता है, कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हो जाती है या आपके सिस्टम में ही वो app हैंग होने लगता है, तब ये दिक्कत आ जाती है। कई बार फ़ोन का ये जो app है ये पुराना वर्जन हो तब भी ये दिक्कत आ सकती है, तो कई कारण हो सकते हैं। तो अब इसको हटाना कैसे है, कैसे इसको ठीक करना है, दो तीन चीज़ें आपको बता रहा हूँ, ये ट्राई कीजिएगा तो काफ़ी ज़्यादा चांस है कि आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। इसके लिए हम क्या करना है, आपको सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। ठीक है, सेटिंग्स में चले जाइए। अभी यहाँ पर आपको ऐप्स नाम से एक ऑप्शन मिलेगा, ऐप्स, इस पर क्लिक कर दीजिए। अभी यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। अभी आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं उन सभी की लिस्ट आपके सामने आएगी। आपको यहाँ पर मैं दो तीन app बता रहा हूँ, उनको ढूंढना है। एक तो है गूगल प्ले सर्विसेज, ठीक है, गूगल प्ले स्टोर हो गया। यहाँ पे सर्च कर लीजिए या थ्री डॉट्स पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको शो ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। कई बार क्या होता है कि यहाँ पर सारे ऐप्स नहीं आते हैं, फ़ोन के अंदर वाले ऐप्स नहीं आते हैं, इससे में आपको इस पर क्लिक करना है और ऑल ऐप्स का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, उस पर क्लिक कर दीजिए। फिर इस लिस्ट में सारे के सारे ऐप्स आ जाएंगे। आपको गूगल प्ले सर्विस वाला app है वो ढूंढना है, तो यहाँ पर नीचे चलते हैं अपन। यहाँ पर ये मिल गया, देखिए गूगल प्ले सर्विसेज, आपको इस पर एक बार क्लिक करना है। अभी आपको इसका डेटा क्लियर करना पड़ेगा, तो इसके लिए देखिए नीचे ऑप्शन है क्लियर डेटा का, इस पर क्लिक कर दीजिए एक बार। अभी आपको मैनेज स्पेस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। अभी आपको क्लियर ऑल डेटा का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए, डिलीट पे क्लिक कर दीजिए। डेटा हमारा क्लियर हो चुका है सारा का सारा। अभी आपको बैक आना है, यहाँ से ऑटोमेटिक ही बैक आ गया। दोबारा से लिस्ट ओपन होगी। अभी ठीक इसी प्रकार से आपको जो फ़ोन की सेटिंग्स है उसका भी डेटा क्लियर करना होगा। ओके, लिस्ट फिर से ओपन हो चुकी है, आपको नीचे जाना है। अभी आपको सेटिंग्स को ओपन करना है, तो चलते हैं। ये रही सेटिंग्स, इसको आपको ओपन करना है और इसका भी डेटा यहाँ से क्लियर करना है। क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए यहाँ से। अभी आपको एक बार सेटिंग्स से हम बाहर आ गए, अभी तो फिर से आपको सेटिंग्स ओपन करनी है। ठीक है, सेटिंग्स ओपन करेंगे।
और फिर से आपको वहीं पर जाना है और जिस app में दिक्कत आ रही है आपको उसका भी डेटा क्लियर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम जाते हैं और जो जीमेल का डेटा है जिसमें दिक्कत आ रही है, जिस भी app में दिक्कत आ रही है, आप उसका भी डेटा क्लियर कर दीजिए। अभी आपको क्या करना है, जाना है प्ले स्टोर में और उस app को सर्च करना है जिसमें दिक्कत आ रही है। आपको उस app को अपडेट करना है अगर अपडेट मांग रहा है। जैसे कि हमारे केस में जीमेल में दिक्कत आ रही है तो हम प्ले स्टोर में जीमेल लिख के सर्च करेंगे। ठीक है, जीमेल लिख के सर्च कर लिया। अभी ये app आ गया, इसको आपको अपडेट करना है, अपडेट मांग रहा है तो इसको अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद आप ट्राई कीजिएगा, आपका app चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। फिर भी ना चले तो एक बार आप फ़ोन को स्विच ऑफ कर लीजिए, फिर से ऑन करिए तो आपकी ये समस्या का जो है solution निकल जाएगा। मान लेते हैं कि इस ये इतना करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो लास्ट ऑप्शन यही बचता है कि आपको अपनी फ़ोन में फ़ोन को फॉर्मेट करना होगा, सारा डेटा क्लियर करना होगा, रीसेट करना होगा फ़ोन को, यही एक ऑप्शन बचता है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर इस तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होती है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं।